Welcome to Pro Tips. Please like, share and subscribe.
में मिल रहे हैं।
तो भाई साहब, तो अब सरकार का सिंगल हैंडेडली फोकस इस इन्फ्लेशन को टेम करने में, काबू में लाने में, और अगले 6 से 8 महीने एग्रेसिव स्टेप्स आप आते हुए देखेंगे। और यही दिक्कत है, ये इन्फ्लेशन जो बढ़ रहा है उससे रिस्क ऑफ ट्रेड्स बढ़ रहे हैं, स्टैगफ्लेशन का खतरा ग्लोबली लौटता हुआ, और इसीलिए इक्विटीज पेन में। लक्ष्मण, आजकल आप सुबह नजर नहीं आते, आते ना करिए।
नहीं, मैं बिल्कुल सुबह सुबह निकल जाता हूँ कि कुछ लेके ऐसा चीज़ लाऊं जो आपको आकर्षित करे, लेकिन बड़ी मुश्किल से ये बात मिली है जो आपने स्टैगफ्लेशन की बात कही, कुछ इस तरह के हालात अभी भी हैं।
अरे
तो जैसे जैसे चीज़ें आएंगी बिल्कुल सुबह शाम 24 घंटे हाजिर रहूँगा।
सबको, हम सबको इंतजार रहता है आपका। Thank you so much Laxman सुबह सुबह जुड़ने के लिए। अब क्विकली फोकस आज के टॉप कॉल्स पर। पूरे पैनल को गुड मॉर्निंग और शुरुआत कर रहा हूं असित के साथ। असित, दिक्कत रही कल आपने छुट्टी एंजॉय कर ली, लेकिन हमारा पेन कंटिन्यू रहा। ये कितना डाउनसाइड, कब स्टेबिलिटी, कब ये शॉर्ट टर्म रिवर्सल आएगा, कब ये सो कॉल्ड करेक्टिव मूव खत्म होगा, आप लोग कैसे पोजीशन हो निफ्टी निफ्टी बैंक पे?
Morning Ashish ji, morning Viren ji. So we are seeing another gap down, but मुझे लगता है कि आशीष जी ये 16,000 के लेवल पे हमें अच्छा सपोर्ट मिलने वाला है। फॉलो थ्रू सेलिंग हमें नहीं मिलेगा अनटिल अनलेस 15,950 अगर ब्रीच नहीं होता है, मुझे लगता है कि यहाँ से हम बाउंस दे सकते हैं। Courtesy the banks. Panic selling तभी आएगा, अभी मुझे लगता है अभी भी पैनिक आया नहीं है। मुझे लगता है 15,900 के नीचे हम ट्रैवल करेंगे, will definitely see further correction towards 15,500। ये थोड़ा क्रिटिकल जोन रहेगा डेफिनेटली, बट मुझे लगता है कि hopefully we will see a bounce from this thing. But सलाह यही रहेगा कि not to carry anything overnight until unless you are not hedged, and second half में रिकवरी डेफिनेटली हमें शायद दिखने को मिल सकता है, बट that doesn't mean कि कल का फॉलो थ्रू फिर रहेगा। सो इसी हिसाब से मार्केट का टेक्सचर है। बट हैविंग सेड that, अगर 15,900 के नीचे जाता है, मुझे लगता है कि 15,900 का पुट एक बाय करना चाहिए 26 मई का, and I think that will give us decent money 16,000 का स्टॉप लॉस रख के। बट हमने 16,200 में बात की थी कि 16,100 का पुट लेने के लिए, अगर कोई शॉर्ट है तो उसको प्रॉफिट बुक करना चाहिए इस लेवल पे, एंड ओनली 15,950 के नीचे ही मुझे लगता है कि और intensity in selling will pick up. So that is how I will be looking at the Nifty. But having said that, Bank Nifty is quite strong. Viren ji ने भी अभी बताया, बट बैंक निफ्टी में डेटा काफी स्ट्रांग है। अगर ये इन्फ्लेशन का डेटा नहीं होता है, I would presume कि Bank Nifty would have given us a 300-400 rally जिसका आपका डेटा बना हुआ है। अगर आईसीआईसीआई बैंक देखेंगे, fresh put writing of around 1.2 lakh versus call unwinding of 3.5 lakh. Axis bank में close to call unwinding of around 18 lakh. Kotak में भी decent amount of put writing है। HDFC bank में कॉल अनवाइंडिंग is 6.4 lakh.
काफी सारे प्राइवेट बैंक्स में हमें दिख रहा है कि पुट राइटिंग में कन्विक्शन बहुत ज्यादा है। इनफैक्ट स्टेट बैंक में put writing was around 7 lakh versus call writing of 4 lakh. ये सारे fresh put writing call writing कल के डेटा के हिसाब से हुआ है। सो बैंक निफ्टी में data is strong, but having said that we are seeing a gap down. अगर हमें 34,300-400 के लेवल पे बैंक निफ्टी मिलता है, मुझे लगता है बैंक निफ्टी में लॉन्ग जाना चाहिए। अनटिल जैसे वीरेन जी ने भी पता है 34,200 150 ब्रीच नहीं कर रहा, that's a different story. But अगर हमें 300 पॉइंट का 350 पॉइंट का गैप डाउन मिलता है, मुझे लगता है कि रिस्क रिवार्ड के पर्सपेक्टिव में बैंक निफ्टी में डेफिनेटली लॉन्ग जाना चाहिए। और 15,950 के नीचे अगर निफ्टी जाता है तो हम 15,900 के पुट लेके मंथली एक्सपायरी का I think उसको कैरी कर सकते हैं। So that is how we looking at the index. मैं आज के लिए मैं I go long in Kotak Bank with a stop loss of 1800 level for target of around 1830. I am expecting with this gap down Kotak Bank नीचे खुलेगा, सो 1800 का स्टॉप लॉस रखते हैं। मुझे लगता है कि वहां से बाउंस बैक हमें देख सकते हैं। This is one of the most strongest counters in the banking space. Long buildup दिख रहा है, OI अच्छे डिसेंट एडिशन हुआ है, price is high of the month and Kotak में put writing is also kind of decent. मुझे लगता है कोटक बैंक रिकवरी अच्छा देगा बैंक निफ्टी को। So I would go with the relative strength जिस काउंटर में सबसे ज्यादा है बैंकिंग स्पेस में, उसमें लॉन्ग जाना चाहूंगा। कोटक बैंक में लॉन्ग जाएंगे विद 1800 का स्टॉप लॉस। तो that's the call for me today.